कुरुक्षेत्र से सांसद नायब सिंग सैनी हरियाना के नए मुख्यमंत्री होंगे बीजेपी विधायक दल की बैठक में उनके नाम पर मुहर लग गई है मीटिंग के बाद नायब सैनी को विधायक दल का नेता चुना गया और पूर्व सीएम मनोहर लाल खटर ने फूल देकर उन्हें बधाई दी वहीं विधायक दल की बैठक से पहले ग्रिहमंत्री अनिल विज नाराज होकर निकल गए उन्हें नायब सैनी के नाम पर एतराज था विज छे बार के विधायक हैं लेकिन उन्हें सीएम नहीं बनाया गया आईए जानते हैं नायब सिंग सैनी के बारे में नायब सिंग सैनी का जन्म 25 जन्वरी 1970 को हुआ था 2019 के संसदिय चुनाव में वो कुरुक्षेत्र से चुनाव जीत कर लोकसभा में पहुँचे थे सैनी ने बिये की पढ़ाई बियार अंबेड कर विहार युनिवरसिटी मुजफर पूर से की जबकि LLB की पढ़ाई उन्होंने मेरट की चौधरी चरण सिंग युनिवरसिटी से की है वो राश्ट्रिय स्वयन सेवक संग से बीजेपी में आये हैं RSS के जरिये ही उनकी मुलाकात मनोहर लाल खटर से हुई कुछ समय बाद वो बीजेपी में शामिल हो गए साल 2014 में वो नारायन घड विधान सभा से विधायक बने इसके बाद साल 2016 में वो हरियाना सरकार में राज्यमंत्री रहे वो हरियाना सरकार के राज्यमंत्री थे लेकिन 2019 के लोकसभा चुनाव में वो कुरुक्षेत्र से सांसत चुने गए नायब सिंग सैनी अंबाला के मिर्जापुर माजरा के रहने वाले हैं 2019 में दिये गए चुनावी हलफ नामे के अनुसार नायब सिंग सैनी के पास कुल संपत्ती 33 लाख है जबकि उनकी पत्नी के पास 11 लाख रुपए की चल संपत्ती है दमपत्ती के पास कुल 2,85,000 रुपए कैश भी है एफिडेविट में उन्होंने बताया कि परिवार में उनकी मा कुल बंत कौर, बेटी वनशिका और बेटा अनिकेत सैनी भी है उनकी मा के अकाउंट में 5 साल पहले 71,000 रुपए थे जबकि बेटी वनशिका के पास 2,93,000 और बेटे के पास 3,29,000 रुपए थे उनकी पत्नी के सेविंग अकाउंट में 4,70,000 रुपए थे खुद नायब सिंग के बैंक अकाउंट में पौने 2,00,000 रुपए थे आपको हमारी ये पेशकश कैसी लगी हमें जरूर बताएं ऐसे और भी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें आज तक AI